आप सभी को मेरा नमस्कार। कल हमने एक अच्छे पाठ की शुरुआत की थी, तो उससे ही आगे आज हम देखेंगे। कल कहाँ तक आया था कि बदलू काका लेखक कौन थे, वो कहाँ जाते थे, अभी फिर बीच में क्या हो गया था, वो क्यों अपने नैनिहाल नहीं गए थे, वहां तक हमने देखा था, है ना। तो उसके आगे अभी हम आज शुरू करेंगे। बदलू को कांच की चूड़ियों से अत्यधिक चिढ़ थी। मतलब वो लाख बनाने वाला, लाख की चूड़ियां बनाने वाला था बोल के नहीं, हाँ, लेकिन उसको पसंद नहीं आती थी। क्या पसंद नहीं आती थी कि कांच की चूड़ियां, है ना। तो यदि किसी स्त्री को कांच की चूड़ियां पहने देखता तो अंदर ही अंदर ईर्ष्या से जल जाता, इसको पसंद नहीं आता था। लेकिन सामने वालों को कुछ बोल नहीं सकते ना, अपनी अपनी पसंद होती है। तो कभी कभी तो दो चार बातें भी सुना देता, लेकिन उसको अगर गुस्सा उसको क्या हो गया, ज्यादा आ गया, तो कभी कभी वो कांच की चूड़ियां पहनकर अगर उसके घर में कोई आता है तो उनको कुछ कम ज्यादा बात भी कर लेता था। तो बदलू को शहरी जीवन अधिक पसंद न था। अभी बहुत सालों के बाद लेखक उनके गांव आए थे, नैनिहाल आए थे, तो बदलू काका को शहरी जीवन बिल्कुल पसंद नहीं था। वो क्या कहते थे मालूम है? वह लेखक से शहरी जीवन के बारे में हमेशा बातें करते थे, लेकिन उसकी पढ़ाई व घर के बारे में पूछता। लेखक के उसे यह कहने पर कि शहर में स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहनती है, वह स्पष्ट रूप से कहता था कि शहरों की तो बात ही निराली है। मतलब शहर में क्या होता है क्या नहीं हो, लेखक से बदलू काका पूछते थे। लेकिन जब लेखक बोलते हैं कि शहरों में लाख की चूड़ियां नहीं पहनी जाती बदलू काका, तो कांच की चूड़ियां पहनते हैं, तब वो बदलू काका बोलते हैं कि शहर की हर एक बात क्या होती है, अलग ही होती है, निराली होती है। तो वहां तो स्त्रियां पुरुषों का हाथ पकड़कर घूमती है और उनकी कलाइयां इतनी कमजोर होती है कि लाख की चूड़ियां पहनने पर उनकी कलाइयों में मोच आ जाती है। तो गांव में क्या है, अपने पति का हाथ पकड़कर स्त्रियां नहीं घूमती ना, तो शहरों में तो हाथों में हाथ डाल के घुमा जाता है रस्तों के ऊपर, है ना। और लेकिन उनके हाथ भी इतने मुलायम, क्योंकि शहरों में घर में काम करने वाले लोग होते हैं दूसरे, तो घर में जो औरत होती है वो खुद काम ही नहीं करती है, बस उसका जो जॉब है, नौकरी है, वो करती है। घर का कुछ झाड़ू पोंछा बर्तन, बस कुछ खाना बनाना है तो मतलब हाथों के लिए ज्यादा ऐसा मजबूती का काम कुछ भी नहीं करते। इसलिए बदलू काका कहते हैं कि शहरी लोगों के जो शहर शहर के जो स्त्रियां है उनकी कलाइयां क्या होती है, बहुत ही मुलायम होती है। अगर उन्होंने ये लाख की चूड़ियां पहनी तो भी उनका जो मुलायम कलाई है वो उसको क्या हो जाएगा, ईजा हो जाएगी, नहीं तो मोच आ जाएगी, ऐसा कहते हैं। जब लेखक अधिक आम खाने से आ, इनकार करता है तो भी वह व्यंग करता है कि शहर के लोग अधिक खा नहीं सकते। मतलब हर एक क्या करते थे यहाँ पे अंतर, क्या समानता है क्या अंतर है हम बोलते हैं ना, तो यहाँ पे आ, अंतर देखते थे बदलू काका। मतलब शहर में ऐसा है, शहर के लोग ज्यादा खा नहीं सकते, शहर की औरतें ऐसी है, गांव की औरतें ऐसी होती है, हाँ ऐसा कहते थे। तो पिताजी के अभी बहुत सालों के बाद आए थे ना लेखक बदलू काका के घर या नैनीहाल उनके, तो क्यों नहीं आए थे वो बोलते हैं कि पिताजी की बदली दूर शहर में होने के कारण लेखक एक लंबी अवधि तक गांव न जा सके थे। वह लगभग आठ दस वर्ष के बाद गांव गए थे। अब उसका बदलू से लाख की रंग बिरंगी गोलियां लाने का चाव समाप्त हो चुका था, क्योंकि मतलब आते ही वो बदलू काका के घर दौड़ते हुए जाते थे और वो गोलियां बना के देते थे और वो खेलते हुए बैठते थे। लेकिन अभी आठ दस साल मीन्स बहुत काल बीत गया था और लेखक अभी बड़े भी हो गए थे, तो चाव मीन्स मतलब जल्दी जल्दी में जाना और लाना ऐसा नहीं था कुछ। अब उसे बदलू का ध्यान भी न आया, लेकिन कुछ समय के लिए वो लेखक के दिमाग से भी निकल गया कि हम वहां जाते थे, क्योंकि बहुत लंबा समय होता है ना आठ दस साल में। तो एक दिन अचानक लेखक के मामा की बेटी आंगन में फिसल कर गिर गई। तो एक क्या हो गया, एक क्या प्रकार हो गया देखो, उनकी जो मामा की बेटी थी वो आंगन में फिसल कर गिर गई। उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूटकर उसकी कलाई में घुस गई और खून बहने लगा। देखो, और उसके जो हाथ में चूड़ी थी ना कांच की, तो वो क्या हो गया, वो टूट गई, क्योंकि वो गिर गई थी, वो फूट गई, उसके वो टूटी तो टूटी, लेकिन उसके हाथ में क्या हो गया, खून भी बहने लगा। लेखक ने उसकी मरहम पट्टी की तो उसे अचानक लाख की चूड़ियां बनाने वाले बदलू काका की याद आई। मतलब वो बीच में कुछ समय के लिए भूल गए थे कि हाँ बदलू काका भी रहते हैं। वो देखने के बाद उनको याद आ गया। शाम को वह घूमते घूमते बदलू के घर पहुंच गया। बदलू का ठिकाना आज भी वही था, मतलब जहां वो ऊंचाई के घर में रहते थे वहां पर भी आज भी वहां पर ही रहते थे। हम्म आज भी वह उसी नीम के पेड़ के नीचे चारपाई बिछाकर लेटा था। लेखक द्वारा अपना परिचय देने पर ही उसने लेखक को पहचाना, क्योंकि अभी लेखक बहुत बड़े हो गए थे, पहचान नहीं पा रहे थे बदलू काका उनको। अब बदलू का शरीर क्षीण हो चुका था, उसके हाथों में माथे पर नसें उभर आई थी, दमे की तरह खांसी भी उसे आ रही थी। मतलब बदलू काका भी अभी क्या हो गए थे, बहुत बूढ़े हो गए थे और कमजोर भी दिख रहे थे। तो लेखक ने जब काका से उन उनके काम के बारे में पूछा तो उसने जवाब दिया कि काम तो कई वर्षों से बंद पड़ा है, वहां पे अभी वो मशीन नहीं दिख रही थी, वो काम नहीं चल रहा था। तो लेखक ने उनसे पूछा कि क्या हो गया, तो बदलू काका बोलते हैं कि बहुत साल पहले ही काम बंद हो गया है। तो क्यों? अभी देखो, अब मेरी बनाई चूड़ियां कोई नहीं पूछता। तो अब तो गांव-गांव में कांच की चूड़िया का प्रसार हो गया है, फिर तो सुंदरता कांच की चूड़िया में होती है, वह लाख की चूड़िया में कहाँ। कांच की चूड़िया सुंदर दिखती है, इसलिए अभी औरतें क्या करती है, कांच की चूड़िया ही पहनती है। तो अभी कांच की चूड़ियों में जो क्या होती है, सुंदरता होती है, वो लाख की चूड़ियों में नहीं होती। ये शब्द कहते कहते लग रहा था कि काका के अंतर्मन में कोई व्यथा घर कर गई है। अभी उनका जो लघु उद्योग था वो बंद हो गया था, तो उनको दुख तो लगेगा ही ना। तो वो लेखक को समझ में आया कि उनके मन में कुछ द्विधा है, दुख है। तो जिसे वह शब्दों के आवरण से ढकना चाहता था, लेकिन दुख छिपाए न छिप सका कि लाख की चूड़ियों का कारोबार बंद होने से बदलू काका अंदर ही अंदर टूट चुका था। वो तो होना स्वाभाविक था क्योंकि उनका काम अभी बंद हो गया था, इसलिए वह बहुत दुखी थे। कौन दुखी थे? बदलू काका। तो वो लेखक को समझ में आया। तो बदलू काका ने अपने काम के बंद हो जाने के बारे में लेखक को बताया, तो साथ ही यह भी कहा कि आजकल मशीन का युग है। देखो, जो हम बोल रहे हैं ना, मशीनीकरण आ गया है अभी गांव में, शहरों में तो था ही, लेकिन अभी गांव तक भी पहुंच गया है। तो अभी बदलू काका उसको बोल रहे थे कि अभी क्या है, मशीनी युग आया है, तो सभी काम मशीन से होते हैं, यहाँ तक कि खेत में भी मशीनों से जोता जाता है। अभी ज्यादा बैलों के लिए भी काम नहीं है खेतों में, तो मशीन लगाए तो जो बीज बोने का काम है वो जमीन पूरी साफ कर देती है वो मशीन, जैसे कि हम बोलते हैं ना ट्रैक्टर लगाते हैं, और वह उससे मशीन साफ की जाती है और फिर बीज बो, बोते हैं। तो मशीनी कांच की चूड़ियां भी लाख की चूड़ियों से अधिक सुंदर होती है। जो मशीनों में बनाई जाती कांच की चूड़ियां वो सुंदर होती है। तो उसका यह कहना था कि मशीन युग ने कितने हाथ काट दिए हैं, मतलब हम प्रगति कर रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, हमारा देश का क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। लेकिन ये मशीन आने की वजह से अभी गांव के लोग ज्यादा क्या होते हैं, अनपढ़ होते हैं, तो अभी वो मशीन के ऊपर कुछ काम करना है तो उसको पढ़ाई लिखाई आना जरूरी है। मतलब हर एक को पढ़ाई तो करनी चाहिए, वो मुद्दा अलग है, लेकिन अभी ये मशीन आने की वजह से बहुत ज्यादा लोग क्या हो गए, बेरोजगार हो गए हैं। तो हाथ काट दिए मीन्स बेरोजगार हो गए, उनके हाथों में कुछ काम नहीं है। तो लेखक को सोचने पर मजबूर करता है, क्योंकि यह सत्य है कि दिन प्रतिदिन मशीनी बढ़ती मशीन मशीनें मनुष्य को, मनुष्यों का स्थान लिया है। अभी मनुष्यों का काम कौन करती है? मशीन करती है। तो और अधिक संख्या में लोगों के कारोबार ठप हो रहे हैं। आदमी, अमीर आदमी अधिक अमीर हो गया है और गरीब आदमी जैसे कि गरीब ही रह गया है। क्यों? उनके पास क्या नहीं है, ज़्यादा पैसा नहीं है वो भांडवल लगाने के लिए। पैसे, पहले पैसे लगाने पड़ते हैं ना, कुछ काम करना है तो। तो इसलिए वो गाँव के लोग क्या है, अभी भी गरीब ही है। तो जब लेखक की खातिरदारी करते हुए बदलू के, अभी ये बातचीत चल रही थी बदलू काका और लेखक के बीच, तब ये बदलू काका की बेटी, अभी घर में कोई आए तो हम उनकी खातिरदारी, मेहमानदारी करते हैं ना तो उनकी बदलू काका की जो बेटी थी रज्जो रज्जो ने हथेली में आम लाकर लेखक की ओर बढ़ाए तो लेखक उसकी गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ देखकर ठिठक गया, अर्थात हैरान हो गया क्योंकि वे बहुत सुंदर लग रही थी। देखो, अभी बहुत सालों के बाद आए थे लेखक को, अभी समझ भी आ गई थी, वो बड़े हो गए थे। तो अभी गाँव में कोई भी लाख की चूड़ियाँ नहीं पहनता था, लेकिन वो जो बदलू काका की लड़की थी, उनके हाथ में लेखक लेखक ने क्या देखा, का लाख की चूड़ी देखी। तो वो बहुत ही अच्छी लग रही थी। और तभी बदलू ने कहा कि यह मेरी बुनाई चूड़ियों का अंतिम जोड़ा है। मतलब अभी बहुत सालों से कारोबार भी बंद है उनका, वो जो काम करते थे मनिहारी का वो बंद हो गया है। हाँ तो ये जो उनके हाथ में, मेरे बेटे के हाथ में है ना, वो मेरा अंतिम जोड़ था। तो जमींदार की बहन के लिए बनाया था, लेकिन सुहाग के जोड़े के केवल दस आने दे रहे थे, इसलिए मैंने देने से इनकार कर दिया। जैसे कि हमने कल की तासिका में देखा था कि जमींदार के लड़की की शादी थी, लेकिन उन्होंने दस आने में खरीदने की कोशिश की, इसलिए बदलू काका ने उन्हें वो जोड़ा नहीं दिया था। तो लेखक को जब यह पता चला कि जमींदार द्वारा उसकी बहन की शादी का सुहाग का जोड़ा कम दामों में खरीदने पर बदलू ने देने से इनकार कर दिया तो उसे बदलू काका पर गर्व हो गया। मतलब जमींदार है तो कुछ भी कर सकता है ना, उसके पास बहुत पैसे है, लेकिन उन्होंने पैसा होने के बावजूद भी अगर सामने कोई गरीब है तो उसको थोड़ा बढ़ा के देना चाहिए ना, तो उन्होंने ऐसा नहीं किया, तो और कम दामों में लेने की कोशिश की। तो लेकिन मैं गरीब हूँ तो क्या हूँ, मैं कष्ट करता हूँ, मैं परिश्रम करता हूँ, मेहनत करता हूँ और मेरा काम करता हूँ, और मेरी मांग ये है, लेना है तो ले लो। तो ये बात सुनकर लेखक को बहुत ही अच्छा लगा और बदलू काका पर उनको गर्व हो गया। ऐसे हालातों ने उसे भले ही हरा दिया हो, अभी तो मशीनी युग है इसलिए वो हार गए होंगे, लेकिन उसने अपने आप से हारा हार नहीं मानी है। बदलू काका ने अपने कुछ भी होने दो, लेकिन मैं, मेरा जो क्या है, मेरा जो काम है उस काम पर मुझे गर्व है और मैं अंतिम मेरी सांस जब तक है तब तक मैं वो करता रहूँगा और मेरे जो मेरी मांग है उस पर मैं डट कर रहूँगा, वैसा उनका कहना था। किनका? बदलू काका का। और उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों के भांति टूटने वाला नहीं है। जैसे कि कांच की चूड़ी कहाँ पे गिर गई तो टूट जाती है तो लेकिन उनका व्यक्तित्व वैसा नहीं था, वह तो स्वाभिमानी थे। तभी तो चूड़ियों के जोड़े को कम दामों में बेचकर उसने अपने नियम को नहीं तोड़ा। मतलब मैं कम दामों में क्यों बेचूं, पहले तो मैं ऐसा मांग नहीं करता हूँ, तो अभी मुझे जरूरत है तो मैं कम दामों में ऐसा नहीं, भले ही जोड़ा न बिका, लेकिन उन्होंने कम दाम में नहीं बेचा, है ना। तो इसलिए यहाँ पे इस पाठ के द्वारा लेखक ने बदलू के स्वभाव, उसका जो सीधापन है, विनम्रता है, यहाँ पे हमें दर्शाई है। मशीनी युग से आए परिवर्तन से लघु उद्योग की हानि पर प्रकाश डाला है। ये बहुत बड़ा मुद्दा है। हाँ, मशीनीकरण हो गया है लेकिन लघु उद्योग क्या हो गए हैं, इसकी वजह से बंद हो गए हैं। तो अंत में लेखक यह भी मानते हैं कि कांच की चूड़ियों के आने से व्यवसाय में बहुत हानि हुई हो, किंतु बदलू का व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों की तरह नाजुक नहीं था जो सरलता से टूट जाए। एक बार इसका जियो देखेंगे। देखो जियो में भी सुंदर चूड़ी दिखाई गई है। ये लाख की चूड़ियां बनाने का बदलू काका का क्या था, पैतृक व्यवसाय था। मतलब पीढ़ी न पीढ़ी उनके घर में वही व्यवसाय करते थे और वो बड़े ही चाव से क्या करते थे लेखक, <laughs> वो गोलियां लेने जाते थे। वो गोलियां रंग बिरंगी होती थी और जब वो लाख की चूड़ियां बनाते थे तब किस प्रकार से बनाई जाती थी यह भी हमने इस पाठ में देखा। इस पाठ की गतिविधि हम करेंगे। बाजार में बिकने वाली सामानों की डिजाइनों में हमेशा परिवर्तन होता है कि जैसे कि अभी ये लघु उद्योग बंद होके मशीनी युगों ने हमारे देश में वर्चस्व किया है, हाँ, उस प्रकार का परिवर्तन। लेकिन नए युग में परिवर्तन आना भी जरूरी है, उसको हमने आत्मसात करना भी जरूरी है। लेकिन अब इन परिवर्तनों को किस प्रकार देखते हैं, है ना। जैसे कि हमने इस पाठ में देखा कि बदलू काका मतलब उनको अच्छा भी लग रहा था कि मशीन आई, लेकिन हमने दूसरी बाजू अगर देखी तो जो गांव में अनपढ़ या जो पढ़े लिखे नहीं लोग हैं उनके हाथ से काम चला गया, वो बेरोजगार हो गए। तो किस प्रकार से आप उन परिवर्तन को देखते हैं वो अपने आपस में चर्चा कीजिए। मतलब ये होना जरूरी तो है, लेकिन अगर वो नहीं हुआ तो क्या होगा और होगा न होगा तो क्या होगा, इस पर आपको चर्चा करनी है कक्षा में ही। हाँ, और आपका गृह कार्य होगा, आपको छुट्टियों में किसके घर जाना सबसे अच्छा लगता है, वो आप तय करना है कि आपको किसके घर जाना अच्छा लगता है और वहाँ की दिनचर्या अलग कैसी होती है वो अपनी कक्षा पुस्तिका में लिखना है। है ना? हम अभी जहाँ जैसे अब हम हमारे घर में रहते हैं तब हम एक हमारा रूटीन होता है ना, दिनचर्या होती है कि हम सुबह इतने बजे उठेंगे, फिर हमारा रोज का जो सुबह का काम होता है वो करने के बाद इतने बजे मेरी स्कूल बस आती है, तो एक हमारा रूट क्या होता है, दिनचर्या होती है। लेकिन कभी हम छुट्टियों में दूसरों के घर जाने के बाद वहाँ ज्यादा हमें काम नहीं होता है तो वहाँ की दिनचर्या अलग होती है। तो वो सोच कर आपको अपनी कक्षा पुस्तिका में लिखना है। तो यहाँ पे ये पाठ समाप्त होता है। फिर नए पाठ के साथ मैं आपके सामने हाजिर होंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।